Hello students, this is Ritu Sharma, welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो आपके फर्स्ट सेमेस्टर के यूजी एंड पीजी के open book exam होने वाले हैं मार्च में, उसके examination form आ चुके हैं, जो कि आपको फॉर्म फिल करना है। Examination form जिसमें आपको ऑप्शन भी चूज़ करना होगा कि आपको घर से एग्ज़ाम देना है या सेंटर पर जाके एग्ज़ाम देना है। Examination form नहीं फिल करोगे तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे ऑब्वियसली, तो इसको ज़रूर फिल कर देना है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कहाँ से आपको ये examination form fill करने का लिंक मिलेगा, कैसे आपको examination form fill करना है, कैसे ऑप्शंस को चूज़ करना है, सारी बातें हम यहाँ पे देखेंगे। आपको रिमोट मोड या फिजिकल मोड कैसे चूज़ करना है, तो इसमें हम डिटेल में देखेंगे पूरी नोटिफिकेशन, जहाँ से आपको लिंक भी मिलने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना है और इस वीडियो को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि आगे भी मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कराती रहूँ। तो फटाफट से नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। ये नोटिस है जो आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, एग्जाम एंड रिजल्ट वाले सेक्शन में। यहाँ पे लिखा हुआ है, all the concern student of under graduate and post graduate and professional courses of semester one admitted in academic year 2020-21 are are hereby informed that the last date of the submission of the examination form, जो कि होने वाले हैं आपके मार्च 2021 में, इज़ 28 फरवरी 2021। मतलब 28 फरवरी 2021 तक आपको शाम को 5:30 बजे तक अपना फॉर्म फिल कर देना है। इसके बाद आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। The faculty department college are also requested to complete the confirmation and verification of the examination form filled by the student up to 3 March 2021। मतलब कि जब आप फॉर्म फिल कर देंगे तो वो आपके कॉलेज के द्वारा या डिपार्टमेंट के द्वारा वेरीफाई भी किया जाएगा। तो कॉलेज कॉलेजेस को भी ये इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि वो 3 मार्च तक ये सारा प्रोसेस कंप्लीट कर दें, सो that आपके एडमिट कार्ड वगैरह जो है बनाने के प्रोसेस स्टार्ट किया जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपको जो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो 28 फरवरी है, 5:30 बजे तक आपको करना है शाम के। कोशिश करना उससे पहले ही हो जाए एंड टाइम में, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, तो एंड के लिए मत लटका के रखना है इस काम को। उसके बाद आपको लिंक कहाँ से मिलेगा, यहाँ पे दिया हुआ है student may fill their examination form by using the following online student portal. ये लिंक है आपको यहाँ पे, ये जो लिंक दिया हुआ है ये है, और ये जो फॉर्म है स्पेसिफिकली NCWEB और रेगुलर के स्टूडेंट्स के लिए है। ओके, तो ये NCWEB और रेगुलर के स्टूडेंट को करना है। यहाँ पे ये वाला जो लिंक है सेम ही लिंक है दोनों का, यहाँ से आपको अपना फॉर्म फिल करना है। ये सेम लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा दूंगी। और ये जो लिंक नीचे वाला है ये जो आपके कॉलेज जो है आपका examination form वेरीफाई करेंगे उसके लिए है। Okay, the student are also required to pay the fee online on the link provided by the respective faculty या डिपार्टमेंट। तो आपके कॉलेज या डिपार्टमेंट वा, वाले ही आपको एक लिंक प्रोवाइड कराएंगे फ़ीस पे करने के लिए। अगर आपने ऑलरेडी फ़ीस पे कर दी है, पहले से ही आपको लिंक प्रोवाइड करा दिया गया था, तो अब आपको दोबारा फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज़ वो लोग आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो आपको अपनी फ़ीस भी ऑनलाइन ही पे करनी होगी। ओके, After filling the examination form student may keep of the print out of the filled form for further communication. जब आपका फॉर्म फिल हो जाएगा लास्ट में एक प्रिंट का ऑप्शन आएगा, उसको आपको सेव करके रख लेना है वहाँ पे। If any admit card shall be issued after the confirmation of the examination form of the student portal from the student portal, ठीक है। तो आपको उसी रेफरेंस नंबर वगैरह से अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड करना होगा। In case of any query discrepancies student may contact their respective faculty और डिपार्टमेंट और कॉलेज। तो अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप अपने टीचर्स के साथ, कॉलेज के साथ, कॉलेज हेड के साथ में कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको examination form fill करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। अभी हम फटाफट ये लिंक को गूगल पर डाल के देख लेते हैं कि आपको फॉर्म कैसे fill karna hai, पूरी डिटेल में हम सारे प्रोसेस को समझेंगे। जब आप लिंक डालेंगे गूगल पे या जो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया है उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा सरफेस खुलेगा आपके सामने कि ये सरफेस है REGULAR और NCWEB के स्टूडेंट्स को यहाँ से examination form fill karna hai. ओके, तो फर्स्ट पेज पे आपको डायरेक्ट यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन सबमिट नहीं करनी है। सबसे पहले अगर आपने न्यू स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए। ओके, तो सबसे पहले हम देख लो इस वाले फर्स्ट पेज पे यहाँ ये जो लिखा हुआ है रजिस्टर न्यू स्टूडेंट, इस पर क्लिक करेंगे। ये जो रेड कलर का आ रहा है अभी, इस पर हम जब क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा सरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है click here for Hindi translation. अगर आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। ओके, अदरवाइज आप ऐसे ही रहने दो इसको। यहाँ पे लिखा हुआ है students are advise to fill the personal details like name, father's name, date of birth, E T C as per the certificate of tenth class. जो उसमें टेंथ के सर्टिफिकेट में है वही आपको करना है। ओके, और ये जो फॉर्म भरा जा रहा है वो एग्जामिनेशन शेड्यूल्ड इन मार्च और अप्रैल 2021 में जो आपके एग्जाम होंगे उसके लिए भरा जा रहा है, लेकिन सेशन आपका नवंबर दिसंबर वाला है क्योंकि कोविड की वजह से एडमिशन लेट हुए तो एग्जाम भी लेट हो रहे हैं, तो एग्जाम आपके मार्च से अप्रैल में होंगे। ओके, अब यहाँ पे सबसे पहले कॉलेज नेम, आपको अपने कॉलेज का नेम सिलेक्ट करना है। तो जैसे ही यहाँ पे आप सिलेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस तरीके से कॉलेज के नाम दिए हुए हैं। जैसे आप यहाँ पे देखो अदिति महाविद्यालय टीचिंग सेंटर यहाँ भी दिया हुआ है और अदिति महाविद्यालय 002 यहाँ पे भी दिया हुआ है। तो जितना मुझे नॉलेज है ये नीचे वाला REGULAR कॉलेज का है और जो टीचिंग सेंटर करके दिया हुआ है ना ये NCWEB के स्टूडेंट्स का है। ओके, तो एक बार अपने टीचर से कंफर्म कर लेना कि कौन सा किसको भरना है। जल्दीबाजी कोई मत करना, आराम से भर लो फॉर्म को, गलत मत कर देना बस, क्योंकि इसके बिना अगर इसमें भी कोई भी गलती हुई तो शायद आपको एग्जाम में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बेटर है कि आराम से भर लो, टीचर से कंफर्म कर लो कहाँ पे कोई चीज़ कन्फ्यूज़न है तो क्या भरना है। ओके, तो यहाँ से आप अपना कॉलेज नेम सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद सपोज मैं एक सिलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद आपको एग्जाम सेशन फिल यहाँ पे दे ही रखा है नवंबर दिसंबर 2020। एग्जाम टाइप यहाँ पे जब आप सिलेक्ट करेंगे तो सेमेस्टर ही है क्योंकि ये फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए है। अदरवाइज अगर कोई पुराना है आपका तो बैक वगैरह का तो आप एनुअल भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपका सेमेस्टर मोड है या एनुअल वाला है। उसके बाद में एग्जाम टाइप हो गया हमारा। एग्जाम फ्लैग, एग्जाम फ्लैग में आपका कौन सा वाला ऑप्शन है आपसे रिलेटेड वो करना है। जो न्यू स्टूडेंट है उन सभी को सी बी सी एस वाला ऑप्शन चूज़ करना है, जिन्होंने अभी लास्ट ईयर ही 2020 में एडमिशन लिया है, जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं। ओके, देन यहाँ पे कोर्स कोड आपको सपोज हम यहाँ पे ये चूज़ कर लेते हैं। देन आपको फिल करना है यहाँ पे कोर्स कोड। तो कोर्स कोड जब आप यहाँ पे चूज़ करेंगे तो आपके कोर्स का कोड क्या है ये भी आपको पता करना पड़ेगा अपने टीचर से ही, या जैसे भी आपको पता चलता है आप अपना कोर्स कोड यहाँ पे फिल करेंगे, यहाँ से एक चूज़ करेंगे कोर्स कोड। ओके, देन यहाँ पे पार्ट कौन सा है आपका, आपको पार्ट फिल करना है। फर्स्ट ही आ रहा है, फर्स्ट पार्ट के क्योंकि एग्जाम है। सेमेस्टर में आपको चूज़, यहाँ पे जब आप ये चूज़ कर लेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन भी आ जाएगा आपके सामने। सेमेस्टर में भी देन आपको फर्स्ट चूज़ करना है। यहाँ स्टूडेंट टाइप में ये ऑलरेडी फिल होके आ रहा है रेगुलर स्टूडेंट, और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। तो ये रेगुलर स्टूडेंट का मतलब है कि अगर आप कंटिन्यूएशन में दे रहे हो, मतलब एक होता है एक्स स्टूडेंट जो ऑलरेडी पास आउट कर चुके हैं लेकिन उन्हें सेमेस्टर फर्स्ट का एग्जाम देना है, ठीक है, तो ये ऑलरेडी फिल्ड आएगा यहाँ पे। तो रेगुलर स्टूडेंट का मतलब ये मत सोचना कि आप NCWEB के स्टूडेंट और रेगुलर के नहीं हो तो यहाँ पे रेगुलर क्यों फिल होके आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टूडेंट नेम, आपका जो टेंथ क्लास या आपके एडमिशन के टाइम पे आपने क्या नाम डाला वो, फिर फादर्स नेम, उसके बाद मदर्स नेम, उसके बाद यहाँ पे आपको तीनों नाम ये हिंदी में भी लिखने हैं, तो करेक्ट करके लिखना, कोई गलती मत करना। कॉलेज रोल नंबर, जो भी आपका कॉलेज का रोल नंबर है, please fill N A if not applicable. अगर आपको आपका कोई भी कॉलेज रोल नंबर नहीं है सपोज, तो आपको यहाँ पे एन ए फिल करना है, मतलब एन ए ही लिखना है कैपिटल में। देन यहाँ से जेंडर चूज़ कर लेना है आपको, कैटेगरी चूज़ करनी है अपनी, कैटेगरी क्या है आपकी, जनरल है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, एफएस है, पीएच है, जो भी कैटेगरी है आपकी वो यहाँ से फिल करनी है। उसके बाद यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ चूज़ करनी है अपनी, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस मतलब आपका घर का एड्रेस क्या है वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है, पूरा टाइप करना है, ये चीज़ चूज़ नहीं करना, ये टाइप करना है। ओके, उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है आपको, आपका व्हाट्सएप नंबर डालना है और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालनी है। ओके, तो मोबाइल नंबर और व्हाट्सएप नंबर दोनों सेम भी हो सकते हैं आपके। देन यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है, जो भी आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है। उसके बाद यहाँ पे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें डिटेल्स में फिल करके नेक्स्ट पेज पर दिखाती हूँ आपको क्या करना है। तो सबमिट डिटेल्स पर करने के बाद ना आपको वैसे एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, देन हम लॉगिन करेंगे उसके साथ में। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो वो जो सबमिट का ग्रीन बटन था ना वो देखो रेड हो जाएगा और लिखा आ जाएगा यहाँ पे student has been successfully registered, admission reference number is. ये एडमिशन रेफरेंस नंबर बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से आप लॉगिन कर पाओगे। तो यहाँ पे आपका ये जो मैंने ऑरेंज कलर से हाइड किया हुआ है, यहाँ पे रेफरेंस नंबर आपको मिल जाएगा। प्लीज़ राइट डाउन और ये admission reference number and log in as registered user. तो प्लीज़ इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, जैसे मैंने आपको लेके दिखाया स्क्रीनशॉट, या फिर कहीं पे लिख लो क्योंकि ये रेफरेंस नंबर बहुत ज़रूरी है फ्यूचर में भी लॉगिन के लिए।
तो अब ये सारी चीज़ें आने के बाद आप यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक कर सकते हो गो टू लॉगिन पे। जैसे ही गो टू लॉगिन पे करोगे ना, तो जो स्टार्टिंग में पेज खुला था ना, जहाँ पे हमने नीचे लिखा हुआ था न्यू रजिस्ट्रेशन वाला, तो वही सेम पेज खुल के आपके सामने आ जाएगा। तो वहाँ पे भी हमें सारी डिटेल्स को फिल करना है, तो फटाफट से देख लेते हैं उस पेज को। तो वहाँ से गो टू लॉगिन पे जब आप क्लिक करोगे ना, तो ये लॉगिन वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। पहले हमने क्या किया था, न्यू रजिस्ट्रेशन वाला, तो वो प्रोसेस हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमें यहाँ पे ये सारी डिटेल्स को fill karna hai, ठीक है। तो कॉलेज नेम आपको दोबारा से चूज़ करना है जो आपने पहले चूज़ किया था। उसके बाद में एडमिशन रेफरेंस नंबर, तो जो अभी आपको सबमिट क्लिक करने के बाद मिला ना एडमिशन रेफरेंस नंबर, वो आपको यहाँ पे डालना है, अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डालनी है। ओके, देन आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो जो आईडी आपने पहले डाली है अभी फॉर्म फिल करते टाइम, वही डालना, और कोशिश करना कि वहाँ पे भी वो आईडी डालना जो आपकी एडमिशन के टाइम पर रजिस्टर्ड थी। तो सबमिट पे क्लिक करके देखते हैं क्या न्यू पेज ओपन होता है। लॉगिन करोगे ना आप लोग तो न्यू पेज खुल के आएगा और ऊपर की तरफ आपकी सारी डिटेल्स होंगी जो आपने पहले फिल की हैं, आपका नेम वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह, जो भी आपने नंबर वगैरह डाला है वो वहाँ पे आपको शो कर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फिल करना है उसी के नीचे मोड ऑफ एग्जामिनेशन। अब मोड ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे दो हैं, इस चीज़ को ध्यान से समझ लो क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न होती है। जो फिजिकल मोड है, दो ऑप्शन आएंगे यहाँ पे इस तरीके से देखो, फिजिकल मोड और रिमोट मोड। यहाँ पे लिखा हुआ है ना फिजिकल और रिमोट मोड, ओके। तो जो फिजिकल मोड है, फिजिकल मोड का मतलब है कि आप कॉलेज सेंटर पे जाके ही एग्ज़ाम देने वाले हो। ऐसा क्यों पूछा जा रहा है आपसे, क्योंकि कोविड की वजह से दो ऑप्शन है आपके पास। आप घर पर रह के भी ऑनलाइन पेपर पीडीएफ के फॉर्म में बना के सबमिट कर सकते हो अपने पोर्टल पे, और आप कॉलेज में जाके भी एग्ज़ाम दे सकते हो पहले की तरह जैसे पहले एग्ज़ाम होते थे। तो अगर आप सेंटर पे जाके ही एग्ज़ाम देना चाहते हो तो आपको फिजिकल मोड चूज़ करना है, और अगर आप घर से ही एग्ज़ाम देना चाहते हो कि आपको मोबाइल पे ही क्वेश्चन पेपर मिल जाए पोर्टल पे आपको, और वहीं पे आपको पीडीएफ बना के या जैसे भी इंस्ट्रक्शंस होंगी वैसे आपको आंसर को सबमिट करना है, तो उसके लिए आपको रिमोट मोड चूज़ करना होगा। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे चूज़ करना है आपको कि आप एग्ज़ाम सेंटर पे जाके देना चाहते हैं या घर से देना चाहते हैं। तो बहुत सोच समझ के इस ऑप्शन को चूज़ करना। ओके, तो यहाँ पे जब आप ये ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे, जो भी आप देना चाहते हैं वो ऑप्शन चूज़ कर लो। अब यहाँ पे लिखा हुआ है you are applying, are you applying for compulsory test in Hindi, तो यहाँ पे नो ही ऑटोमेटिकली फिल है। अगर आप चाहें तो येस कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आप पहले अपने टीचर से कंफर्म कर लें कि ये एग्जैक्टली क्या है, आपको ये करना चाहिए येस या नहीं, अदरवाइज आप नो ही रहने दें। ओके, उसके बाद प्लीज़ सिलेक्ट द कैटेगरी. तो कैटेगरी जो आपने पहले फिल करी होगी जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था, अभी कुछ देर पहले हमने जो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन किया था वहाँ पे हमने जर्नल चूज़ किया था, तो यहाँ पे ये जर्नल लिखा हुआ आ रहा है। अगर आप जो भी चूज़ करोगे एस सी एस टी, तो वो यहाँ पे फिल होके अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ओके, और अगर गलत हो गया है वहाँ पे सपोज आपसे, तो यहाँ पे आप करेक्ट कर सकते हैं उसको। Next is part of paper. तो पार्ट ऑफ पेपर पे जब आप क्लिक करोगे तो एक ही ऑप्शन है यहाँ पे फर्स्ट का, ये हम सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। देन सेमेस्टर ऑफ पेपर लिखा हुआ है, सेमेस्टर ऑफ पेपर पे भी यहाँ पे ये फर्स्ट ही है, वो चूज़ कर लेंगे। पेपर टाइप कौन सा है, अब पेपर टाइप आप जब आप यहाँ पे करोगे ना तो आपको यहाँ पे देखना है कि आपका ए ई सी सी है, कोर है, या फिर डिसिप्लिन सब्जेक्ट है, डीएससी है, जीई है, या फिर आपका मेन पेपर है, ठीक है, मेन ऑपरेशनल पेपर है। तो यहाँ से आपको ये जो भी सब्जेक्ट्स हैं आपके पास, हर सब्जेक्ट का आपको सारे सब्जेक्ट्स का यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। अगर आपके पास चार सब्जेक्ट है तो चार सब्जेक्ट का, पांच सब्जेक्ट हैं तो पांच सब्जेक्ट का, सबका यहाँ पे आपको चूज़ करना पड़ेगा। ओके, तो सपोज़ एक सब्जेक्ट हमने लिया जो कि हमारे ए ई सी सी के अंडर आता है। ज़रूरी नहीं है कि सारे सब्जेक्ट आपके एक ही कैटेगरी के अंदर आएंगे, कोई सब्जेक्ट आपका ए ई सी सी के अंदर आएगा, कोई कोर के अंदर आएगा, कोई डी एस सी के अंदर आएगा। तो जो भी सब्जेक्ट्स है आपका वो आप सारे टीचरों से अपने कंफर्म करेंगे कि आपका सब्जेक्ट किस कैटेगरी के अंदर आता है, किस टाइप के अंदर आता है, फिर आप एक एक करके फिल करोगे। तो जैसे हम फर्स्ट पेपर का कर रहे हैं तो पेपर टाइप टाइप हमारा हो गया ए ई सी सी सपोज, और यहाँ पे हमें पेपर नेम fill karna है। अब इस ए ई सी सी के अंदर आपका कौन सा पेपर है वो पेपर आप यहाँ से चूज़ करेंगे, जितने भी ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। पेपर नेम चूज़ करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास ईयर या इम्प्रूवमेंट फ्लैग, मतलब कि यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो तीन ऑप्शन है, एक तो ऑलरेडी नील पे क्लिक है, ओके, एक ईआर है और एक इम्प्रूवमेंट का है। तो अगर आप इसेंशियल रिपीट या इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम दे रहे हैं, यानी कि पहले आपकी बैक आई थी या कभी पहले आप ये पेपर दे चुके हैं और आपके कम मार्क्स आए थे, आप दोबारा से इंप्रूवमेंट का एग्जाम देना चाहते हैं, तो ये ई आर और इम्प्रूवमेंट का ऑप्शन आपको चूज़ करना है। अदरवाइज आपको नील ऑप्शन चूज़ करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं, मतलब अभी आपने न्यूली एडमिशन लिया है और आपके फर्स्ट टाइम फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पर नील पे ही क्लिक रहने देना है। उसके बाद अभी आपको सबमिट नहीं करना है, ये हमारा एक ही पेपर हुआ है। यहाँ पे आप ऐड पेपर पे क्लिक करोगे और जितने भी सब्जेक्ट्स आपके पास हैं वो सारे यहाँ पे आप चूज़ करोगे एक एक करके। तो ऐड पेपर्स पे क्लिक करोगे तो फर्स्ट वाला आपका ऐड हो गया। ओके, उसके बाद सेकंड आपको कैसे करना है, यहीं पे जाना है, आपको दोबारा से पेपर अपना चूज़ करना है। अगेन पेपर टाइप पे ही जाना है, फिर से सुन लो, अगेन आपको पेपर टाइप पे चूज़ करना है। और आप सपोज़ अब हम सेकंड सब्जेक्ट ले रहे हैं कोर सपोज़, तो कोर चूज़ करना है अगर आपका सब्जेक्ट कोर का है। देन यहाँ पे अगेन आपको पेपर नेम चूज़ करना है कि आपके पेपर का नाम क्या है। तो अब आप दूसरा सब्जेक्ट यहाँ से चूज़ करेंगे जो आपका कोर के अंदर आता होगा या जो भी आपको अपने टीचर से इन्फॉर्मेशन मिलेगी। पेपर नेम चूज़ करने के बाद देन अगेन आपको यहाँ से ऑप्शन चूज़ करना है जो भी आपका ऑप्शन है, अदरवाइज़ आपको नील चूज़ करना है। देन अगेन आप क्लिक करोगे ऐड पेपर पे। अब देखो यहाँ पे हमारे दो सब्जेक्ट ऐड हो गए हैं और सपोज़ आपका कोई पेपर गलती से यहाँ पे ऐड हो गया जो कि आपको नहीं करना था, तो यहाँ से ये जो डिलीट का ऑप्शन है ना, वो पेपर आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं और उसकी प्लेस पे कोई और पेपर चूज़ कर सकते हैं। क्लियर है? उसके बाद अगेन आपको अब आपका थर्ड पेपर चूज़ करना है। तो यहाँ पे आप जाओगे अगेन जो भी आपका सब्जेक्ट है, अगर कोर ही है तो कोर ही रहने दो। देन पेपर नेम आपको अगेन चूज़ करना पड़ेगा। यहाँ से आप पेपर नेम चूज़ करोगे जो भी आपका थर्ड सब्जेक्ट है।
देन अगेन आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है और उसके बाद इस पेपर को भी क्योंकि हमें ऐड करना है तो आप क्लिक करोगे ऐड पेपर्स पे। अब तीन पेपर हमारे ऐड हो गए। फोर्थ पेपर अगर आपको ऐड करना है तो फिर यहाँ से आप अगेन सब्जेक्ट चूज़ करोगे, सॉरी टाइप चूज़ करोगे, देन यहाँ से अपना न्यू सब्जेक्ट चूज़ करोगे एंड यहाँ से ये जो नील का ऑप्शन है अगर यही रहने देना है, अदरवाइज़ आपको जो चूज़ करना है वो, देन आप ऐड पेपर पे क्लिक करोगे तो सारे पेपर जो भी हैं आपके ऐड हो जाएंगे, जितने भी हैं चार या पाँच सारे आपको एक एक करके ऐसे ऐड कर लेने हैं। इस तरीके से जितने भी पेपर्स आप ऐड करोगे वो सारे पेपर्स यहाँ पे दिखा देगा। बस एक चीज़ ध्यान रखना, आपको यहाँ पे सब्जेक्ट चूज़ करते टाइम उनका कोड ज़रूर कंफर्म कर लेना है कि आपके सब्जेक्ट का कोड क्या है, क्योंकि हिंदी ए या history, suppose history of India from earliest time up to 300 BC जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, तो उसका कोड आपको कोई और भी मिल जाएगा, लेकिन आपको अपने टीचर से ये कोड कंफर्म कर लेने हैं सारे के पेपर कोड कौन सा है वही आपको डालना है, अदरवाइज़ आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ना वो गलत हो जाएगा। और ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, बहुत शांति से फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। तो ये कोड ज़रूर कंफर्म कर लेना। अब सारी इन्फॉर्मेशन ऊपर तक चेक कर लो, अगर आपको लग रहा है आपकी सारी चीज़ें सही हैं, रीश्योर हो जाओ फिर से। उसके बाद यहाँ पे आपको ये चेक बॉक्स पे क्लिक करना है कि जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पे फिल की है वो एकदम करेक्ट है, आपने चेक कर ली है अच्छे से। उसके बाद यहाँ पे आप सबमिट एंड प्रिंट पे क्लिक करेंगे, कुछ ऐसा सरफेस देखने को मिलेगा आपको और ऊपर आपकी सारी इन्फॉर्मेशन होगी, आप उसको चेक कर सकते हैं कि वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपके सारे सब्जेक्ट शो कर रहा है। ये नीचे आपको प्रिंट का ऑप्शन दिया हुआ है, जिस पे आपको प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फॉर्म को सेव करके रख लेना है, ताकि फ्यूचर रेफरेंस में आगे ये फ्यूचर में आपके काम आएगा। तो इसको बिल्कुल सेव करके रखना है, ऐसा नहीं कि आप इसको सेव ना करें, तो उसको सेव ज़रूर कर लेना। उसके बाद जब आपका ये फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा, वेरीफिकेशन हो जाएगा आपके स्कूल कॉलेज की तरफ से, तो आपको एक examination form fill fees जो है वो फिल करनी है यहाँ पे। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप आप लोगों के लिए ये बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि ऐसे ही आगे भी हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मैं आप तक शेयर करती रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.